प्यारे विद्यार्थियों, आज 7 मार्च 2024 को आपने दिया होगा अंग्रेजी विषय का पेपर। उम्मीद है आपका पेपर बहुत ही अच्छा रहा होगा। अब हम आगे इस पेपर में सभी क्वेश्चंस के आंसर देखने वाले हैं कि किस प्रश्न का क्या उत्तर होना चाहिए था। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि हमने 6 मार्च को दो वीडियो जो कि लगभग 50 मिनट के रहे होंगे, उनमें आपको इम्पोर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए थे। उन क्वेश्चन से 40, कम से कम 40 अंकों के प्रश्न हूबहू पूछे गए हैं, क्योंकि हम जो आपको पेपर बता रहे हैं ये वो पेपर हैं जो कि पूरे भारत में कक्षा 10 के 2024 के हो चुके हैं। वो इम्पोर्टेंट क्यों हैं? क्योंकि उनका वही पाठ्यक्रम है, उनकी वही टेक्स्ट बुक है जो हमारी टेक्स्ट बुक हैं। जैसा कि आज के पेपर में हमारी टेक्स्ट बुक फर्स्ट फ्लाइट और फुटप्रिंट्स थी, तो एमपी, यूपी, झारखंड, इन सभी का, छत्तीसगढ़, इन सभी का जो पाठ्यक्रम है वो राजस्थान के बराबर है, राजस्थान के समान ही है। इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि आगे भी मैं आपके लिए वीडियो लाने वाला हूं, सारे गणित विज्ञान जैसे मुश्किल विषयों के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो उन पेपर्स में पूछे गए हैं, सभी विषयों के पेपर आपके लिए लाए जाएंगे। उम्मीद है उनमें से आपको बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाएंगे। इसके लिए आप चैनल को लाइक, सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्त जो class 10th में हैं उनके साथ शेयर करें ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। तो आइए देखते हैं, बिना टाइम गंवाए पहला क्वेश्चन देख लेते हैं हम। पैराग्राफ था हमारा, तो डायरेक्टली हम क्वेश्चन का आंसर देखते हैं। 3 गोल्स क्या थे? क्योंकि 3 गोल्स पूछे हैं तो आंसर जो है वो बिना सोचे समझे ही हो जाएगा ऑल। हु, किसी इंसान का नाम यहां पर लिखना है तो हो गया APJ Abdul Kalam. What will help Indian to get respect of other countries, दूसरे देशों का सम्मान कैसे मिलेगा? इकोनॉमिक डेवलपमेंट जब हमारा होगा। हु, फिर से जो है इंसान का नाम इन्होंने पूछा, इंसान के बारे में पूछा है कि कौन जो है वो भारत के डेवलपमेंट के लिए, तो आंसर हो गया इंडियंस। फिर देखने की शक्ति, देखने की शक्ति को कहते हैं दृष्टि, विजन। इसके बाद इन्होंने पूछा है अपोजिट शब्द, hinder, choose opposite word. Opposite word का इन्होंने पूछा है, word from the passage hinder, परेशान करने का अपोजिट वर्ड इन्होंने पूछा है, तो इसका होना चाहिए कंट्रीब्यूट।
हिंडर तो इसका, ये इसका समानार्थक है, प्रॉब्लम भी है, इवेल्युएट यानी मूल्यांकन करना होता है, तो हिंडर यानी परेशान करना, कंट्रीब्यूट यानी मदद करना, सहयोग करना, ये होना इसका आंसर। अगला हमारा जो है सेकंड पैसेज था, नौ क्वेश्चन उसमें से पूछे गए हैं, तो ये देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन था where was the writer walking, तो आंसर हो जाएगा the writer was walking along the street of Delhi. कभी भी पैसेज में आप आई से आंसर शुरू नहीं करें क्योंकि थर्ड पर्सन पूछा जा रहा है, तो आपको सही आंसर ये होता, इसमें भी आपको नंबर मिलेंगे, I walked along the street of Delhi. दूसरा, in which fields had the man on the earth got achievements, इंसान ने कौन कौन सी चीजों में प्रगति करी है, तो ये हो जाएगा, यहां से शुरू कर सकते थे आप वैसे तो, लेकिन आंसर यहां पर है astronomy, algebra, architecture, even poetry, music, arts में। फिर तीसरा question, where did the writer meet Sohan Lal, Sohan Lal से राइटर कहां पर मिलता है, तो I met Sohan Lal Connaught Circus, तो यहां पर इस सर्कस के अंदर वो जो है सोहन लाल से मिलता है। Who said hullo to the writer, hullo कौन कहता है राइटर से, तो सोहन लाल, सोहन लाल जो है वो हुलो कहता है राइटर से। छठा पांचवा क्वेश्चन है whose friends are described in the passage, किसके दोस्तों का वर्णन इसके अंदर किया गया है, तो these are my friend Sohan Lal added, तो सोहन लाल के फ्रेंड थे वो, किसके फ्रेंड थे, सोहन लाल के फ्रेंड। छठा क्वेश्चन है who started speaking very fast, कौन तेज जोर जल्दी जल्दी बोल रहा था, क्वेश्चन नंबर सिक्स, तो a younger man started speaking very fast, the younger man. फिर सातवां क्वेश्चन है who translated for the writer, लेखक के लिए किसने अनुवाद किया, तो सातवां क्वेश्चन हो जाएगा Sohan Lal, who had been quiet all time translated for me, ये सातवां जो है ये रहेगा। आठवां इन्होंने पूछा है सिमिलर वर्ड विश, किसी को शुभकामनाएं देना, तो विशिंग का यहां पर हमें दिया गया है आ, सात नंबर का क्वेश्चन नंबर आठ, तो आठ का आंसर है विश यानी ग्रीटिंग। और क्वेश्चन नंबर नौ, अपोजिट शब्द जो है वो स्टॉप का ढूंढना है, तो स्टॉप्ड का हो गया स्टार्टेड। आगे ये लेटर हमने आपको पहले बताया था कि बधाई का पत्र आपको याद कर लेना है, ये हूबहू परीक्षा में पूछा, सिर्फ इन्होंने किया है कि योर सिस्टर, जबकि हमने आपको बताया था योर फ्रेंड, सिर्फ आपको सिस्टर और फ्रेंड का शब्द का अंतर करना था और ये हूबहू लेटर जो है वो आ गया है।
अगला, you are Siddhi Siddharth studying class 10 GSS quota, you can't afford board fees as your father is sick, write an application to your principal, school arrange you board fees as your intelligent student. तो आप जो है बोर्ड की फीस माफ़ी, एक तरीके से फीस शुल्क माफ़ी या फीस अरेंज करने के लिए प्रिंसिपल को एप्लीकेशन लिख रहे हैं। दोस्तों, सबसे बड़ी बात यह है कि हमने विद्यार्थियों को एक स्टोरी जो बताई थी वो हूबहू स्टोरी यहाँ पर आ गई है, यूनियन स्ट्रेंथ। सिर्फ एकमात्र स्टोरी हमने बताई थी कि यूनियन स्ट्रेंथ जरूर आएगी और देखिए यूनियन स्ट्रेंथ आ गई है। दूसरा में हमने हेयर एंड टोर्टोइज बताई थी, तीन चार अलग से उन्होंने पूछी थी, तो हेयर एंड टोर्टोइज जो स्टोरी है हूबहू यहाँ पर आ गई है चार नंबर की। इसके बाद हमने हमारे वीडियो में सेव वाटर निबंध बताया था और सेव वाटर का निबंध जो है परीक्षा में पूछा गया है। एनुअल फंक्शन यानी किसी भी फंक्शन के बारे में हमने कहा था कि एक फंक्शन का याद कर लो और देखो प्रिय विद्यार्थियों एनुअल फंक्शन का आ गया है। आप हमारी बात का प्रमाण जो है हमारे वीडियोस को देख करके कर सकते हैं कि जो मैंने बताया था वही पेपर में आया है। और ये मैंने टेंस के वीडियो में चारों प्रश्न आपको समझाए थे और कहा था कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये था कि जब किसी क्वेश्चन में आफ्टर या बिफोर आते हैं और वर्ब की सेकंड फॉर्म आती है, आफ्टर या बिफोर आते हैं और वर्ब की सेकंड फॉर्म आती है तो रिक्त स्थान में बिफोर से पहले हैड प्लस थर्ड फॉर्म आएगी, तो रीच वर्ब है हैड प्लस थर्ड फॉर्म। दूसरा, ऑलवेज वर्ड का इस्तेमाल जब करते हैं तो फर्स्ट फॉर्म में एस या एस लगता है तो वर्शिप्स हो जाएगा। क्या हो जाएगा? वर्शिप्स हो जाएगा। माय मदर एक वचन है इसलिए वर्शिप्स हो जाएगा। अगला है बाय प्लस टाइम का हमने आपसे बताया था रूल्स अपने टेंस के वीडियो में कि will have plus third form, तो आ गया will have plus third form. और ये भी हमने रूल स्पष्ट किया था कि सिंस के बाद जब टाइम आता है तो हैज या have plus been plus I N G आता है। अब के साथ आ गया have been और लर्न का हो गया I N G learning. अब देख बात कर लेते हैं डायरेक्ट इनडायरेक्ट की। तो ये जो है हमारे डायरेक्ट इनडायरेक्ट हम देख लेते हैं, दो नंबर के पूछे गए। The teacher said to students you are good students, तो सैड को चेंज कर दिया हमने टोल्ड में, टू को हटा दिया, तो the teacher told the students, inverted comma को हटाते लगा दिया connective that. The teacher told the students that, you का हो गया ऑब्जेक्ट के अनुसार दे, आर का वर गुड स्टूडेंट्स। इसके बाद में इंटरोगेटिव यानी प्रश्नवाचक पूछा तो ही सैड हो गया किसमें चेंज, आस्क्ड में, और यहाँ पर रह गया मी, ही आस्क्ड मी। क्योंकि प्रश्नवाचक से इस हेल्पिंग वर्ब से शुरू हो रहा है प्रश्नवाचक तो लग गया if, he asked me if. You change होता है ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग तो हो गया I. If I had read newspaper before going to school और फुल स्टॉप लगेगा लास्ट में।
If he asked me if I had read the newspaper before going to the school. अब सब्जेक्ट वर्ब का क्वेश्चन नंबर आठ है। Harry with his friends, Harry अपने दोस्तों के साथ रोजाना एक वॉक पर जाता है। तो दोस्तों इसमें फ्रेंड्स का लेना देना नहीं है, हैरी एक वचन होने की वजह से आएगा गोज। अमोंग ऑल स्टूडेंट्स, सारे विद्यार्थियों में से ही यानी वह, तो इस ही के बारे में बात करी जा रही है तो आएगा वॉज। फिर हमसे पैसिव वॉइस पूछा गया है, डू इट, तो इसका पैसिव वॉइस बन जाएगा let it be done. My mother gave me a beautiful gift. ये दो प्रकार से बन सकता है वाक्य, एक ब्यूटीफुल गिफ्ट से बन सकता है और आई से बन सकता है। मैंने आई से बना दिया है कि आई वर्ब क्या आई सेकंड फॉर्म, तो हो जाएगा was given, I was given a beautiful gift by my mother. अगर आपने पहले लिखा है तो भी चलेगा, I was given by my mother a beautiful gift, ये चल जाएगा। दूसरे तरीके से बनेगा a beautiful gift was given to me by my mother. Question number दस, गॉड एग्जामिन्स ऑल्स, भगवान सबकी परीक्षा लेता है। तो इसका क्वेश्चन हमें बनाना है, तो ये है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस, इसकी सहायक क्रिया होती है डू या डज। तो प्रश्न बनाएंगे, आ गया डू, डू नहीं डज, आएगा डज, डज आएगा इसके अंदर, does God examine all, does God examine all, क्योंकि एक वचन है इसलिए आएगा डज। इसके बाद में add question tag to the statement given below. Students don't waste their time, क्योंकि डोंट आया हुआ है, नेगेटिव आया हुआ पहले, तो डू और स्टूडेंट्स के लिए आ गया दे, डू दे। इसके बाद में हमारा पैसेज जो था वो वल्ली का, तो पहले में आ जाएगा पैसे बचाने के बाद उसकी प्रॉब्लम थी घर से भागना। वल्ली कहाँ खड़ी होकर के देखती थी, तो डोरवे में। Valli use the hour of mother's nap, माँ जब सोती थी वो एक्सकर्शन यानी जांच इकट्ठा करने में, जानकारियां इकट्ठा करने में, खोजबीन करने के अंदर अपना समय बिताती थी। चौथा question, where did the bus rolled on, कहाँ पर बस रोल हुई, तो the bus rolled on now cutting across a bare landscape. इसके बाद यहाँ तक भी आपने लिखा तो चलेगा। क्वेश्चन पाँच, what was gobbled up by the bus, bus के द्वारा किसको एक तरीके से आगे बढ़ी, किसको रगड़ मारी, कहाँ टकराने वाली थी। The bus seemed on point of gobbling up another vehicle that was coming towards them, यानी उसके अंदर टकरा जाती, उसे निगल जाती एक प्रकार से जो सामने से आ रहा था। ये पाँच नंबर का आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर छः, how much did Valli save finally for bus, कितने पैसे बचा लिए थे वल्ली ने, तो आ गया छठा number, she had saved total sixty पैसे, साठ पैसे उसने बचा लिए थे।
अथवा वाला अगर आपने किया हो तो उसे देख लेते हैं। पायलट का क्या खराब हो गया था? तो उसका रेडियो और कंपास दोनों ही खराब हो गया था। Where did the pilot lose himself? क्या कहाँ खो गया था वो? बादलों में, तूफान में। अगला प्रश्न, What was seen by the pilot? Pilot ने क्या देखा? एक एरोप्लेन देखा। क्वेश्चन नंबर चार, What did another person say? दूसरे पर्सन ने क्या कहा? दूसरे पर्सन ने lifted one hand and waved follow me, और उसने कहा कि मेरे पीछे आओ। पायलट से कहा कि मेरे पीछे आओ। पांचवा प्रश्न, What was the name of the aeroplane of the pilot? Pilot के एरोप्लेन का क्या नाम था? तो उसके प्लेन का नाम था डकोटा। जब भी कभी बीच में सेंटेंस में कैपिटल आ जाता है तो किसी का नाम होता है, तो डकोटा। छठा प्रश्न, What is the similar word of the following from passage sufficient? पर्याप्त का पर्यायवाची शब्द क्या है? तो पर्याय का पर्यायवाची शब्द है इनफ, यानी पर्याप्त होता है। इसके बाद जो प्रश्न हमारे पूछे गए हैं वो देख रहे हैं। प्रश्न था, Why does postmaster send money to Lencho? Lencho को पैसे क्यों भेजे? पोस्ट मास्टर, आप इससे क्वेश्चन बना सकते थे, Postmaster sent money to Lencho not to shake his faith in God, कि भगवान से उसका विश्वास हट नहीं जाए। How did Mandela's hunger for freedom change his life? Mandela की आज़ादी की जो भूख थी उसकी जिंदगी को कैसे चेंज कर दिया? This desire of non racial society transformed him, तो यहाँ से आप उत्तर लिख ले सकते थे, It transformed him into a virtuous and self sacrifice man. इस चीज ने उसे गुणी और बलिदानी व्यक्ति बना दिया। Why was the young seagull afraid to fly? बहुत आसान था, हमने हमारे प्रश्न में बताया था, बार बार बताया था। क्यों डरता था? कि he thought his wings would not support him. वो सोचता था कि उसके पंख उसको सपोर्ट नहीं करेंगे। और चौथा question, What is the baker called? The baker is called a pedder in Goa. Goa में पेडर कहा जाता है उसे। अगला question, Describe the narrator's experience as he flew aeroplane into the storm. जब लेखक ने तूफानों में से हवाई जहाज उड़ाया तो उसको अनुभव कैसा रहा? तो जाहिर सी बात है, his plane started jumping and twisting, उसका प्लेन जो है वो जंप करना शुरू हो गया, मुड़ना शुरू हो गया। He could not see anything outside the plane, वो प्लेन से बाहर कुछ नहीं देख पाया। एज इट वाज ब्लैक, सब कुछ ब्लैक था। When he looked at the compass, जब उसने कंपास की तरफ देखा, इंस्ट्रूमेंट के देखा, दे स्टॉप्ड फंक्शनिंग, वो काम नहीं कर रहे थे। It was a fearsome experience, उसको बहुत डरावना अनुभव ये रहा था।
ये क्वेश्चन हमने हमारे वीडियो में बताया था, हूबहू क्वेश्चन आ गया है। How does Anne feel about her father and Mister Keesing? Anne ने अपने फादर और मिस्टर किसिंग के बारे में कैसा बताया था? तो Anne consider her father as most adorable father. Anne मानती थी कि उसके पिता सबसे दुनिया के अच्छे पिता हैं और ओल्ड फोगी कहा करती थी कि वो जो है मुझसे एनॉयड रहते थे, उसे बार बार में होमवर्क दिया करते थे और एक स्ट्रिक्ट टीचर जो है मिस्टर किसिंग रहे थे। अगला प्रश्न, write the character sketch of Lomov. आप हमारे वीडियो में देख पाएंगे, मैंने कहा था लोमोव, चुबकोव और नताल्या का कैरेक्टर स्केच पूछा जाएगा। हमने ये भी बताया था कि प्रपोजल पार्ट से दो प्रश्न पूछे जाएंगे, वीडियो में बताया था हमने। और देखिए दोस्तों, दो क्वेश्चन पूछे गए हैं प्रपोजल पार्ट से। तो इसका character sketch, what is the ending of the play the proposal. Proposal lesson की जो है वो कहानी कैसे ख़त्म होती है? तो उनकी शादी हो जाती है लालच की वजह से। ये प्रश्न कल हमने बताया था। आ गया पाँच नंबर का दोस्तों, पाँच नंबर का आया है। How did Bholi's teacher play an important role in changing the course of life? Bholi की ज़िंदगी कैसे चेंज की? तो आप देख पाएंगे कि भाई उसकी ज़िंदगी को उसको सेल्फ रेस्पेक्टेड मैन बना दिया था उसने। What was the cause of change in Loisel life? ये क्वेश्चन भी हमारे बताया गया था कि नेकलेस का खोना उनकी ज़िंदगी में किस प्रकार से परिवर्तन ला देता है। What are the qualities that go into making of scientist? एक साइंटिस्ट बनने के लिए कौन कौन सी चीज़ें लगती हैं, मेकिंग ऑफ साइंटिस्ट से पूछा गया। How would you assess Griffin as scientist? ये कल आया था कि साइंटिस्ट हमने बता दिया था ये आएगा कि ग्रिफिन जो है बहुत ही शानदार वैज्ञानिक था, उसने इंसान को डिसअपियर करने की चीज़ें जो है वो खोज ली थी। अगला है why does Hoak Danby steal every year? Hoak Danby हर साल क्यों चोरी करता था? तो Hoak Danby stole every year to buy rare and expensive books. वो खरीदना चाहता था बहुत ही महंगी महंगी किताबें। और लास्ट जो क्वेश्चन था, who was secret agents? Secret agents ही लिख दिया इन्होंने जब, तो हो गया ना दो, ओजबेल और मैक्स, ए और बी दोनों हो गए। How old was Anil? तो प्रोबेबली वो 25 साल का होगा Anil. What was the name of the dog Mrs Pumphrey के कुत्ते का, डॉग का क्या नाम था? तो ट्रिकी नाम था उसके कुत्ते का। अच्छा, 10 नंबर पहले बीच में क्वेश्चन रह गया हमारा कि 15 नंबर में पूछा है who found a text in the extract. किसको टेक्स्ट मिला है, किसको जानकारी मिली है? तो एक रिलीजियस मैन इसका आंसर होगा। Who can love you for yourself, answer होगा हमारा गॉड।
Why is Amanda refuse to eat chocolate? Amanda को चॉकलेट खाना मना क्यों किया गया है? एक्ने की वजह से। What is told to look at in the extract? तो मदर की तरफ देखने के कहा कि उसने, मदर कहती है मेरी तरफ देखो। What does the poet say the boy is learning from the loss of the ball? कि loss and death is common to all. वो ये समझ रहा है, वो ये सीख रहा है कि लॉस जो है वो सभी के लिए होता है, आपको लॉस खो करके आगे बढ़ना होता है। एशियन लाइन को आप कैसे पहचानेंगे? तो रोर से पहचानेंगे। और कवि का मूड कैसे चेंज हो गया? तो डस्ट ऑफ स्नो की गिरने से। अब आपके पांच पेपर दोस्तों बचे हुए हैं class 10th के। इन पांच पेपरों में हर परीक्षा के लिए हम पांच से ज़्यादा बोर्ड परीक्षा के पेपर आपके लिए मैं लेकर के आऊँगा। उन पेपर से इस पेपर की तरह ही हमें उम्मीद है कि बहुत सारे प्रश्न आपको पूछे जाएंगे और आपको बहुत ज़्यादा हेल्प उस पेपर में होगी। तो इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। मेरा ये मानना है कि आपकी हेल्प जो है इन पेपर से ज़रूर होगी। बने रहिए, पढ़ते रहिए। Thank you very much.